जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा, जैसा कि आप पीछे थंबनेल में देख रहे हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, पहले रिव्यू कर लेते हैं कि कौन-कौन सी जानकारी मैं आपको दूंगा। गजब, पूर्व सैनिकों और सभी पेंशनर के लिए सेंट्रल pension रूल 54 मिलेगा फायदा pension पे। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों सेंट्रल का एक रूल है pension पर, रूल नंबर 54। इसके अनुसार आपको क्या फायदा मिलेगा इसकी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। फिर दोस्तों पेंशनर को मिली एरियर शीट, एरियर बनाया गलत, सभी पेंशनर देखे। जी हाँ दोस्तों, कुछ पेंशनर ने सीपीपीसी से, bank से एरियर शीट मांगी थी, जो उनको पहले एरियर मिल गया था, लेकिन दोस्तों कुछ पेंशनर का यहां पे नुकसान कर दिया गया कुछ सर्कुलर के तहत। किस सर्कुलर के आधार पे आपका नुकसान करा गया है bank सीपीपीसी द्वारा और आपको आगे नुकसान ना हो, कैसे बचें आप, इसकी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। अगली जानकारी मैं आपको दूंगा पूर्व सैनिकों और जवानों के लिए तारीख में तब्दीली। जी हाँ दोस्तों, पूर्व सैनिकों और जवानों के लिए कुछ तारीखों में तब्दीली करी गई है वेबसाइट पे, पोर्टल पे, इसकी जानकारी भी मैं आपको आगे दूंगा। फिर दोस्तों आखिरी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगा, हवलदारों, ऑनरी नायब सूबेदार को भी एरियर। जी हाँ दोस्तों, कुछ हवलदारों को और ऑनरी नायब सूबेदार को भी कुछ सर्कुलर का एरियर मिलेगा। क्या है दोस्तों ये सर्कुलर, इसकी जानकारी भी मैं आपको आगे दूंगा। तो दोस्तों ये तमाम जानकारियां आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखिएगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से और pension से जुड़ी जो प्रॉब्लम आती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है बीच बीच में। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, विस्तार से जानकारियां लेते हैं। दोस्तों सबसे पहली जानकारी है केंद्रीय सैनिक बोर्ड के द्वारा। जैसा आपको पता है, पहले केंद्रीय सैनिक बोर्ड के द्वारा एक लेटर जारी करा गया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि जो केंद्रीय सैनिक बोर्ड की वेबसाइट है वो फिलहाल बंद है कुछ टेक्निकल गलतियों के कारण, और जब इसे ठीक कर दिया जाएगा तो फिर आप सही तरीके से इस वेबसाइट का इस्तेमाल कर पाएंगे। तो दोस्तों पहले लेटर में उन्होंने कुछ डेट मेंशन कर रखी थी कि इस पीरियड में आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं और जब ये साइट ठीक हो जाएगी तो वो ऑटोमेटिकली अप्रूव हो जाएगा। दोस्तों अब इन्होंने कुछ डेट एक्सटेंड करी है, अपना एक नया लेटर निकाला है 29 मई 2024 का। दोस्तों पहले जो डेट थी वो थी 10 मई 2024 से 24 मई 2024 के बीच में। अब दोस्तों ये डेट बढ़ा दी है, अब बढ़ा दिया है 1 जून 2024 से 30 जून 2024 तक। अब दोस्तों आप ये काम एक जून 2024 से 30 जून 2024 के बीच में कर सकते हैं। अगर कोई परेशानी आती है तो दोस्तों फिर आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों आप आवेदन भी कर सकते हैं, आप अप्लाई भी कर सकते हैं 1 जुलाई 2024 से। जी हाँ दोस्तों, 1 जुलाई 2024 के बाद से आप अप्लाई भी कर सकते हैं केएसबी की वेबसाइट पे। तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने कुछ एक्सटेंशन किया है डेटों का, extension of cut off date for the valid financial assistance application. जो भी चीज है अब आप आगे सही तरीके से काम कर पाएंगे केएसबी की वेबसाइट पे इन डेटों के बीच में, और जो भी आपके डॉक्यूमेंट है वो भी आप अपलोड कर पाएंगे और कुछ टाइम बाद आपकी सारी चीजें अप्रूव हो जाएंगी। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों ये लेटर है सर्कुलर 568 और सर्कुलर 631 का। दोस्तों ये लेटर भेजा है pcda ने सीपीपीसी को, ये बताने के लिए कि ऑनरी नायब सूबेदार को सर्कुलर 568 भी एलिजिबल है और सर्कुलर 631 भी एलिजिबल है। जी हाँ दोस्तों, एक पेंशनर थे जिनकी डेथ हो गई थी बहुत पहले, तो family pension को सर्कुलर 568 का एरियर मिलना था और 631 का एरियर मिलना था। लेकिन दोस्तों यहाँ पे रिकॉर्ड ऑफिस हो गए या फिर pension डिस्बर्सिंग एजेंसी हो गई, वो बार बार family pension को टाल रहे थे। लेकिन दोस्तों इन पेंशनर ने सीपी ग्राम के थ्रू कंप्लेंट डाली। फिर दोस्तों pcda ने, cda ने डायरेक्ट एसबीआई सीपीपीसी को लिखा कि इन family पेंशनर को सर्कुलर 568 का एरियर भी मिलेगा और 631 का एरियर भी मिलेगा। और इन पेंशनर का रैंक था पहले ऑनरी नायब सूबेदार। तो दोस्तों अब यहाँ पे बात पूरी तरीके से क्लियर है कि जो रैंक ऑनरी नायब सूबेदार है उनको सर्कुलर 568 भी एलिजिबल है और सर्कुलर 631 भी एलिजिबल है। दोनों सर्कुलर का एरियर मिलेगा। पहले 568 आया तो उसका एरियर मिला 2016 या 17 में, फिर 631 आया, फिर उसका एरियर मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे एनपीसी बनाने के लिए, ड्यू ड्रॉन स्टेटमेंट बनाने के लिए यहाँ पे स्पर्श ने बोला है एसबीआई सीपीपीसी को कि आप हमें ड्यू ड्रॉन स्टेटमेंट बना के दें, सर्कुलर 568 की भी और सर्कुलर 631 भी, ताकि हम family पेंशनर को दोनों सर्कुलर का एरियर दे पाए। तो इस तरीके से आप भी कार्रवाई कर सकते हैं। अगर आपका रैंक ऑनरी नायब सूबेदार है और आपको सिर्फ 631 का एरियर मिला है या फिर 568 का एरियर मिला है, दोनों सर्कुलर का आपको एरियर मिला होगा। अगर नहीं मिला तो फिर आप कार्रवाई कर सकते हैं। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों मैं बात करूंगा pension रूल की। जी हाँ दोस्तों, अभी मैंने आपको समझाया था कि मैं आपको एक pension रूल समझाऊंगा, किसके लिए ये एप्लीकेबल है, किसका फायदा मिलेगा, ये मैं आपको समझा रहा हूं। As per central pension rule 54 sub rule 6 3 के अंतर्गत unmarried daughter, widow daughter, divorcee daughter are entitled for family pension. जी हाँ दोस्तों, जैसा आपको बताया, अगर पूर्व सैनिक की डेथ हो जाती है, पेंशनर की डेथ हो जाती है और उसके बाद वाइफ की भी डेथ हो जाती है, तो फिर बच्चे एलिजिबल होते हैं। अब दोस्तों इसमें लड़कियाँ भी एलिजिबल होती हैं जो अनमैरिड है, जो विडो हैं, डिवोर्सी हैं। तो दोस्तों उनको क्या काम करना है, किस रूल के अंतर्गत अपनी family pension चलानी है, क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं लड़कियों को, आज मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दूँगा इस रूल के अंतर्गत। तो इस वीडियो को आप शेयर भी करेगा ताकि जो आपके बच्चे हैं वो भी समझ पाए, आगे उनको कोई दिक्कत ना हो। This pension is allowed only up to her remarriage on her earning a monthly income of rupees 9000 और it will continue life long. जी हाँ दोस्तों, जो भी डिवोर्सी डॉटर है, जो भी अनमैरिड डॉटर है या फिर जो विडो डॉटर है, उनको family pension कब तक मिलती है? जब तक मिलेगी जब तक कि वो दूसरी शादी नहीं कर लेती, या फिर जो अनमैरिड लड़की है वो शादी नहीं कर लेती, या फिर उनकी अर्निंग 9000 से ज्यादा नहीं हो जाती। अगर उनकी अर्निंग 9000 से ज्यादा है तीनों लड़कियों की, चाहे वो अनमैरिड हो, विडो, डिवोर्सी हो, अगर 9000 से ज्यादा है तो फिर उनको family pension नहीं मिलेगी। अगर वो शादी कर लेती हैं तब भी उनको family pension नहीं मिलेगी, क्योंकि वो फिर डिपेंड हो जाएँगी अपने हस्बैंड पे। तो ये कंडीशन है, अगर अनमैरिड है तब मिल जाएगी family pension, विडो डॉटर है तब मिल जाएगी family pension, डिवोर्सी है तब मिल जाएगी family pension. अब दोस्तों डॉक्यूमेंट क्या-क्या चाहिए जरा इस पे गौर कर लेते हैं। ओरिजिनल और अटेस्टेड डेथ सर्टिफिकेट और फादर और मदर, फादर का मदर का ओरिजिनल डेथ सर्टिफिकेट, उसकी कॉपी और ओरिजिनल आप दिखा भी सकते हैं रेफरेंस के लिए। मैरिज सर्टिफिकेट और प्रूफ ऑफ मैरिज, अगर डिवोर्सी डॉटर है या फिर विडो डॉटर है तो दोस्तों मैरिज का सर्टिफिकेट एक रेफरेंस के लिए, या फिर प्रूफ ऑफ मैरिज यानी जब आपकी पहली शादी हुई उसका प्रूफ। किसकी बात कर रहा हूँ मैं, विडो डॉटर और डिवोर्सी डॉटर का। फिर दोस्तों क्या चाहिए, obtain original judgment allowing divorce by a family court judicial, यानी डिवोर्सी डॉटर के लिए अगर family pension चाहिए तो फिर कोर्ट का कागज जिस बेस पर डिवोर्स हुआ कोर्ट में, उसका कागज चाहिए कि जब डिवोर्स हुआ, कब से हुआ डिवोर्स, तो उसका कागज। फिर दोस्तों birth certificate in the absence the original of matric certificate, S S L C certificate. फिर बर्थ सर्टिफिकेट, जन्म प्रमाण पत्र, चाहे दोस्तों लड़की कहीं भी बॉर्न हुई हो, बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए। फिर दोस्तों income certificate, income certificate clearly specifying monthly income from local authority, counter signed by gazetted officer, किसी गैजेटेड ऑफिसर के द्वारा साइन किया गया।
इनकम सर्टिफिकेट, जी हाँ दोस्तों, कई लड़कियों की इनकम नहीं होती, लेकिन फिर भी ज़ीरो इनकम का कई बार इनकम सर्टिफिकेट बनवाते हैं, तो इनकम सर्टिफिकेट भी 9000 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ये तो family pension नहीं मिलेगी लड़कियों को। ppo of the deceased father mother, फिर ppo की कॉपी चाहिए। अगर फादर की डेथ हो गई है तो उनका जो ppo होगा, या फिर मदर के नाम से जो ppo बना होगा फादर के एक्सपायर के बाद, जब मदर को family pension मिल रही थी, तो दोस्तों दोनों में से किसी का ppo. आपको करना क्या है, अप्रोच द नियरेस्ट जिला सैनिक welfare office to include the name in the dependent list, they will give further guidance. आपको करना क्या है, सीधा जिला सैनिक बोर्ड चले जाना है, चाहे आप नेवी के हो, एयरफोर्स के हो, चाहे आप आर्मी के हो, आपको जिला सैनिक बोर्ड जाना है या फिर डीआईएवी भी जाना है, आपको सीधा चले जाना है जिला सैनिक बोर्ड, ये डॉक्यूमेंट दिखाकर वहां से आप अपनी कार्रवाई बढ़ा सकते हैं। इसके बेस पर आपको family pension मिलेगी। एक दो महीने में family pension नहीं मिलेगी, चाहे वो अनमैरिड लड़की हो, चाहे वो डिवोर्सी हो, चाहे वीडियो, टाइम लगेगा इसमें, टाइम लगता है इसमें, इतनी जल्दी स्टार्ट नहीं होती। अगर और कोई दिक्कत है तो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों ये एरियर शीट है सर्कुलर 582 की। जैसा मैंने आपको बताया, कई बैंक सीपीपीसी ने एरियर शीट दी है पेंशनर को, पेंशनर ने मंगाई थी क्योंकि उनको लग रहा था कि हमें एरियर गलत मिला है। तो दोस्तों सर्कुलर 582 था और ये था डिसेबिलिटी पे, जो डिसेबिलिटी आपकी रिवाइज हुई थी 2.57 करके, तो उसी का दोस्तों ये एरियर था। दोस्तों ये जो एरियर दिया ये गलत एरियर पे किया। जी हाँ दोस्तों, इसमें सीपीपीसी बैंक ने डीए गलत लगा रखा है। एक एक सोलह से जो डीए था वो था जीरो जीरो जीरो, लेकिन दोस्तों जो पेबल करा इन्होंने वो यहां पे लगा दिया 119 परसेंट। एक सौ उन्नीस परसेंट करके टोटल एरियर यहां पे बना दिया सिर्फ सत्रह हजार दो सौ पैंसठ रुपए। ये गलत है दोस्तों। दोस्तों यहां पे इन्होंने ड्यू ड्रॉन स्टेटमेंट बनाया, यानी पहले मिला 1857 और मिलना था 4773। तो दोस्तों ये डिफरेंस ही इतना ज्यादा है कि 17,000 तो एरियर बन नहीं सकता, इनका एरियर बनेगा यहाँ पे 62,718। दोस्तों ये एरियर शीट मैंने भेज दी है, जी हाँ दोस्तों, पेंशनर को, और मैंने बोला है कि इसके बेस पर आप कार्रवाई करें। ये बिल्कुल सही एरियर शीट है और बिल्कुल सही यहाँ पे डीए कैलकुलेट कर रखा है जितना एक एक सोलह से था। तो दोस्तों ये इनको एरियर पे होगा, ना कि जो बैंक ने इनको यहाँ पे कम एरियर पे कर दिया। तो दोस्तों बैंक सीपीपीसी भी कई बार बहुत गलतियां करता है, तो आपको सतर्क रहना है। फिर दोस्तों एक और एरियर शीट है और ये एरियर शीट है सर्कुलर 568 की, जिसमें पेंशनर को किसी दूसरे ग्रुप के हिसाब से एरियर पे कर दिया। मिलना था वाई ग्रुप के हिसाब से और पे कर दिया ई ग्रुप के हिसाब से। जी हाँ दोस्तों, इनका रैंक था सिपाही, डिसेबिलिटी भी इनकी चल रही थी, कुल क्वालिफाइंग सर्विस थी नौ साल। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं जो बैंक ने सीपीपीसी ने एरियर बनाया, दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं इनको ई ग्रुप के हिसाब से पेमेंट कर दिया। यहाँ पे आप ये pension देख रहे हैं, ये पूरी pension 4940 ई ग्रुप की है, बल्कि एक एक दो हजार छह से आपके पुराने ग्रुप को मर्ज कर दिया गया था एक्स और वाई में, मैंने पहले वीडियो में बताया था। तो दोस्तों इनको मिलना था 5125। दोस्तों इन पेंशनर ने मेरा पुराना वीडियो देखा और उसके बेस पर आज इन्होंने ये एरियर शीट भेजी मुझे कि सर बैंक ने सीपीपीसी ने ये एरियर बनाया। तो दोस्तों मैंने जब इनकी एरियर शीट देखी तो मैंने पाया कि इनको ई ग्रुप के अनुसार पेमेंट कर दिया, कितना 4940, और बल्कि मिलना था 5125। तो दोस्तों यहीं पर गलती पकड़ी गई बैंक सीपीपीसी की। तभी मैं आपको कहता हूं कि आप वीडियो देखें, जागरूक बने, कार्रवाई करें और आप अपना हक लीजिए। तभी मैं आपको अपना वीडियो देखने के लिए बोलता हूं। तो दोस्तों आपने यहां पे देखा डायरेक्ट यहां पे बैंक सीपीपीसी ने गलत एरियर बना रखा है, मिलना था 5125 और मिल गया 4940। तो इसलिए जो आपका ग्रुप है, जो भी आपका पहले रहा हो ग्रुप, उसके आधार पे पेमेंट नहीं होगा 568 का एक एक दो हजार छह से, या तो मिलेगा एक्स ग्रुप के हिसाब से या मिलेगा वाई ग्रुप के हिसाब से। और वाई ग्रुप की pension यहाँ पे ज्यादा है 568 में पुराने ग्रुप की तुलना में। तो दोस्तों कुछ टाइम में 568 का भी मैं इनका एरियर बना दूंगा और इनको भेज दूंगा ताकि फिर ये कार्रवाई कर सके। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.